नमस्कार दोस्तों, HRMS ने अपना लीव मॉड्यूल सक्सेसफुली डेवलप और टेस्ट कर लिया है। 1 अगस्त 2023 से HRMS का लीव मॉड्यूल सभी कर्मचारियों के लिए ओपन हो जाएगा, तो आप 1 अगस्त 2023 के बाद से HRMS से लीव ले सकेंगे। लेकिन एक डीलिंग क्लर्क HRMS में किसी एम्प्लॉय की लीव को किस तरीके से अपडेट करेगा वो हम आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक डीलिंग क्लर्क किसी एम्प्लॉय की LAP, LHAP और CCL किस तरीके से फीड करेगा और कैसे पर्सनल डिपार्टमेंट या इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट जहां पर एम्प्लॉय की लीव डील होती है वो कर्मचारियों की लीव को किस तरीके से अकाउंट्स में भेजेंगे, अकाउंट्स किस तरीके से एम्प्लॉय की लीव को वेट करेगा और वेट करने के बाद कैसे वो लीव अप्रूव होगी और अप्रूव होने के बाद किस तरीके से वो एम्प्लॉय के खाते में सही बैलेंस क्रेडिट होगा। तो गाइज आज के इस वीडियो में हम ये पूरी प्रोसेस सीख लेंगे और ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, क्योंकि अगर आपकी लीव अगर गलत क्रेडिट हो गई तो उसका खामियाजा आपको बाद में भुगतना पड़ सकता है। तो गाइज इस वीडियो को बहुत ही केयरफुली होकर देखें और खासकर जो डीलिंग क्लर्क है वो इस वीडियो को बहुत ही ज़्यादा केयरफुली होकर देखे, नहीं तो आपको कहीं पर भी समस्या आ सकती है। तो गाइज यार वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं भी स्किप नहीं करना है और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करना है। हाय गाइज, मैं हूं रवि और स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आप दिल से सोचिए कि अगर मेरी वीडियो से आपको कुछ स्किल मिलती है, आपके कुछ यूजफुल होती है, किसी काम की होती है, तो यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। तो गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम थोड़ा सा प्रोसीजर समझ लेते हैं कि कोई भी डीलिंग क्लर्क किसी एम्प्लॉय की LAP, LHAP और CCL का बैलेंस किस तरीके से HRMS में फीड करेगा और किस तरीके से वो एम्प्लॉय के खाते में क्रेडिट होगी। शुरू से एंड तक का पूरा प्रोसेस का हम एक थ्योरेटिकल यहाँ पर नॉलेज ले लेते हैं। सबसे पहले कोई भी डीलिंग क्लर्क है उसको जो भी एम्प्लॉय वो डील करता है उन सारे एम्प्लॉय का लीव रिकॉर्ड HRMS में वेट करवाना पड़ेगा। तो जो भी आपका एग्जिस्टिंग लीव रिकॉर्ड है उसको आप वेट करवा ले, यानी कि ऑफलाइन वेट करवा ले, और उसके बाद जब आप ऑनलाइन HRMS 1 अगस्त से शुरू हो जाएगा तो आप वहां पर ऑनलाइन उस लीव को वेट करवाओगे। आपको सारे कर्मचारियों की लीव वेट करवानी है, लेकिन आपको ध्यान रखना चाहिए जिनके खाते में नल बैलेंस पड़ा है या नेगेटिव बैलेंस पड़ा हुआ है आई पास में, उनकी लीव आपको सबसे पहले अपडेट करनी है। HRMS ने प्रोविजनली आई पास में जितना भी बैलेंस पड़ा हुआ है लीव का, वो चाहे सही हो या गलत हो, वो लीव का बैलेंस पोर्ट कर दिया है एम्प्लॉय के लीव रिकॉर्ड में। तो एम्प्लॉय लीव तो ले सकता है लेकिन उसका बैलेंस वहां पर गलत हो सकता है। उस बैलेंस को सही करने के लिए आपका जो फिजिकल लीव रिकॉर्ड है या आपका आई पास में सही भी पड़ा हुआ है उसे HRMS में भी अकाउंट से वेट करवाना पड़ेगा। जो डीलिंग क्लर्क है वो अपने ऑफिसर को भेजेगा, ऑफिसर अकाउंट्स को भेजेगा, अकाउंट्स उस लीव रिकॉर्ड को वेट करेगा। वेट करने के बाद वो वापस से उसी डिपार्टमेंट के ऑफिसर के पास आएगा और उस डिपार्टमेंट का ऑफिसर उसको अप्रूव करेगा। अप्रूव होने के बाद ही किसी एम्प्लॉय की लीव क्रेडिट होगी। तो चलिए आज देखते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर कि ये पूरा प्रोसेस किस तरीके से होगा। गाइज वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। सभी एम्प्लॉय, सभी डीलिंग क्लर्क, सभी कंसर्न अथॉरिटी जो इस काम में इन्वॉल्व होगी उनको ये वीडियो बहुत ज़्यादा केयरफुली होके देखना है। तो चलिए गाइज लैपटॉप की स्क्रीन पर और देखते हैं कि हम किसी एम्प्लॉय का लीव रिकॉर्ड HRMS में किस तरीके से सबमिट करेंगे और किस तरीके से वेट कराएंगे। तो गाइज अब हम देखते हैं कि एक डीलिंग क्लर्क किसी एम्प्लॉय की लीव को किस तरीके से HRMS के लीव मॉड्यूल में अपडेट करेगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक एम्प्लॉय की आईडी से दिखाता हूं कि अगर उसका Leave Balance अपडेट नहीं किया गया है तो उसकी स्क्रीन पर किस तरीके का मैसेज दिखेगा। तो सपोज इस कर्मचारी का अभी तक कोई भी Leave Balance अपडेट नहीं किया गया है, इसका जो भी Leave Balance अपडेट होके आया है वो आई पास से प्रोविजनली पोर्ट किया गया बैलेंस है। तो हम क्या करते हैं, इस एम्प्लॉय के लीव मॉड्यूल में जाते हैं, लीव मैनेजमेंट वाले ऑप्शन में जाते हैं। जाने के बाद हम न्यू लीव एप्लीकेशन पर क्लिक करते हैं। उससे पहले अगर हम माई Leave Balance देखेंगे तो यहाँ पर देखिए ये LAP और LHAP का बैलेंस दिखा रहा है, लेकिन ये मेरा प्रोविजनल बैलेंस है, ये ओरिजिनल बैलेंस नहीं है, ठीक है ना। तो अभी हम लीव मैनेजमेंट पे जाते हैं और न्यू लीव एप्लीकेशन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हम नीचे आते हैं और यहाँ से हम नेचर ऑफ लीव में LAP सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हम LAP सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक मैसेज आ रहा है, यहाँ पर एक मैसेज आ रहा है wherever the leave balance is provisionally the same may be change subject to verification and updation by the competent authority, ये ठीक है ना। और यहाँ पर नंबर ऑफ डेज दिखा रहा है प्रोविजनल, यानी कि ये आपका प्रोविजनल बैलेंस है, ये आपका चेंज भी हो सकता है जब आपका Leave Balance अपडेट ओरिजिनल में हो जाएगा। तो हमें ये वाला मैसेज भी हटाना पड़ेगा प्रत्येक एम्प्लॉय का। तो सारे डीलिंग क्लर्क को सभी एम्प्लॉय का लीव रिकॉर्ड तो वेट करवाना ही पड़ेगा। अब हम चलते हैं डीलिंग क्लर्क की आईडी पर। अब हम लॉगिन हो चुके हैं एक डीलिंग क्लर्क की आईडी से। किसी भी एम्प्लॉय की लीव को HRMS में अपडेट करने के लिए DC Role होना जरूरी है। लीव मॉड्यूल में केवल एक ही रोल दिया गया है, वो है डीलिंग क्लर्क का। जिसके भी पास डीलिंग क्लर्क का रोल होगा वो किसी भी एम्प्लॉय की लीव को अपडेट कर सकता है। तो यहाँ से हम मेन्यू वाले ऑप्शन में जाते हैं और यहाँ पर लीव मैनेजमेंट वाला ऑप्शन है एक, ये लीव मैनेजमेंट, इस वाले ऑप्शन पर जाते हैं। जाने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर मैंने पहले भी आपको बता चुका हूँ कि ये वाला जो पार्ट है ये एम्प्लॉय का पार्ट है और ये वाला जो पार्ट है ये ऑफिस यूज का पार्ट। तो यहाँ पर आज हम काम करेंगे Update Initial Balance। ये वाला हमारा एक ऑप्शन है Update Initial Balance, इस पर जाकर डीलिंग क्लर्क को सभी एम्प्लॉय का लीव अपडेट करना है, यानी कि लीव का Initial Balance अपडेट करना है। उसके बाद हम आने वाले वीडियोज में देखेंगे कि Update Leave Balance और मैनुअल लीव एंट्री ये क्या चीज़ है, इनको हम आगे आने वाली वीडियोज में देखेंगे। लेकिन फिलहाल आपको इनिशियल में किसी एम्प्लॉय का Initial Leave Balance अपडेट करना है तो आपको Update Initial Balance वाले ऑप्शन पर जाना होगा। तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं Update Initial Balance पर।
क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर सबसे ऊपर है अपडेट ऑफ Initial Balance, ठीक है। यहाँ पर आपके जोन का नाम रहेगा, यहाँ पर आपके यूनिट का नाम रहेगा, यहाँ पे प्रपोजल आईडी और प्रपोजल डेट है, ये ऑटोमेटिक आएगी जब आपका प्रपोजल आगे बन के जाएगा, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद आता है यहाँ पर filter employee to be shown और यहाँ पर बिल यूनिट का ऑप्शन दिया गया है। अब जिसके पास भी डीसी का रोल है वो किसी भी एम्प्लॉय की लीव को अपडेट कर सकता है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही ध्यान देने वाली बात है कि आप जिन एम्प्लॉय का लीव रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं आप सिर्फ उन्हीं का ही लीव अपडेट करें, किसी दूसरे एम्प्लॉय का लीव अपडेट नहीं करें, वरना उसका लीव रिकॉर्ड फंस सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी सारी डीलिंग क्लर्क से गुजारिश है, जिनका आप डील करते हैं सिर्फ उनका ही आप Leave Balance अपडेट करें, बाकी को आप नहीं छेड़े, जिसका जिससे संबंधित है वो अपना देख लेगा। उसके बाद यहाँ से बिल यूनिट हम सेलेक्ट करते हैं, जिस भी बिल यूनिट को आप डील करते हैं उस बिल यूनिट को आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। मान लीजिए मैंने एक ये बिल यूनिट है, इस बिल यूनिट को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपके सामने अगली बिल यूनिट भी सेलेक्ट करने के लिए अवेलेबल हो जाएगी। यानी कि मान लीजिए आप दो बिल यूनिट में से एम्प्लॉय को डील कर रहे हैं, तीन में से कर रहे हैं, ऐसे टोटल पांच बिल यूनिट का डाटा आप एक साथ डिस्प्ले करा सकते हो आपके सामने। आपको कम कम करना है तो आप single single bill unit select करें, और आपको सभी का अगर मान लीजिए एक साथ करना है तो भाई आप ज़्यादा बिल यूनिट सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं फिलहाल यहाँ पर एक कर रहा हूँ और आपकी ये अप्रोच होनी चाहिए कि आप छोटे छोटे टुकड़ों में लीव को अपडेट करवा लें ताकि कोई भी गड़बड़ी की संभावना नहीं रहे। आप चाहें तो आप दूसरी बिल यूनिट भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते। तो फिलहाल मैं यहाँ पर एक ही बिल यूनिट सेलेक्ट कर रहा हूँ एग्जाम्पल के तौर पर, और यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि ये जो भी मैं बता रहा हूँ वो मैं अपनी सोच समझ के आधार पे बता रहा हूँ। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप HRMS की जो गाइडलाइन है उसको फॉलो कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं टेस्ट वर्जन यूज कर रहा हूँ और आपके सामने प्रोडक्शन वर्जन दिखेगा, तो हो सकता है कि ये जो ऑप्शन हमारे सामने दिख रहे हैं इनमें माइनर कुछ डिफरेंस हो सकता है, लेकिन लगभग आपको यही सारी चीजें देखने को मिलेंगी, प्रोसीजर सेम ही रहेगा। उसके बाद हम नीचे आते तो हमारे सामने एक ऑप्शन आता है शो ऑल रिकॉर्ड, और उसके बाद इधर आता है शो ओनली, ठीक है ना। अब शो ऑल रिकॉर्ड का मतलब क्या है, हमने एक बिल यूनिट 18 सेलेक्ट की है, इसके शो ऑल रिकॉर्ड मतलब इसमें जितने भी एम्प्लॉय है उन सब का रिकॉर्ड आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। मैं यहाँ पर एक बार प्रोसीड करता हूँ। प्रोसीड करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जितने भी एम्प्लॉय है सारे एम्प्लॉय का रिकॉर्ड मुझे यहाँ पर दिखने लग गया है और उनका प्रोविजनल बैलेंस जो आई पास से पोर्ट होकर आया है वो भी मुझे यहाँ पर दिख रहा है। अब हम चाहते हैं कि हमें ऑल रिकॉर्ड नहीं चाहिए, हमें सिर्फ वो एम्प्लॉय चाहिए जो या तो अगले एक साल में रिटायर हो रहे हैं या जिनका नेगेटिव बैलेंस है या कोई भी बैलेंस डला हुआ नहीं है। रेलवे बोर्ड का जो अभी आरबी आया था 94/2023, उसमें लिखा हुआ था कि जिन एम्प्लॉय का नेगेटिव बैलेंस है या जीरो बैलेंस आई पास में पड़ा हुआ है या जो एम्प्लॉय अगले एक साल में रिटायर हो रहा है उनका आप लीव रिकॉर्ड सबसे पहले वेट करवा के और उनका लीव रिकॉर्ड वेरीफाई करवाइए। तो आप उस केस में क्या करोगे, जैसे इस शो ओनली वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन है पर्सन हैविंग नल और नेगेटिव प्रोविजनल बैलेंस, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद जैसे ही हम प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने केवल दो एम्प्लॉय का रिकॉर्ड आया है और जिसमें ये दो एम्प्लॉय के ओपनिंग बैलेंस में कोई भी बैलेंस यहाँ पर डिस्प्ले नहीं हो रहा है, क्योंकि ये हमारे नए एम्प्लॉय है, इनका आई पास में अभी कोई भी बैलेंस लीव का अपडेट नहीं हुआ। तो ऐसे कैंडिडेट अगर आपके सामने हो तो इन कैंडिडेट का आपको सबसे पहले लीव रिकॉर्ड अपडेट करके अकाउंट से वेट करवा के एक्सेप्ट करवाना है, जिससे कि ये लोग L H A P, L A P और सी सी एल ले सके। अदरवाइज ये L A P, C C L वगैरह नहीं ले पाएंगे। सेम ऐसे ही यहाँ पर रिटायरिंग वन ईयर है, यानी कि जो एम्प्लॉय अगले एक साल में रिटायर हो रहे हैं उनका आपको अगर करना है तो हम यहाँ पे प्रोसीड कर देंगे। और यहाँ पे फिर से देखिए हमारे सामने दो एम्प्लॉय आ गए हैं, ये एम्प्लॉय अगले एक साल में रिटायर होने वाले हैं, तो इनका भी आपको जल्दी से L A P, L H A P, C C L update करके अकाउंट से वेट करवाना है, ठीक है। उसके बाद हम फिर से आ जाते हैं। तो ये हमने देखा शो ऑल रिकॉर्ड और शो ओनली रिकॉर्ड का मतलब क्या है, इसमें कई लोगों को कंफ्यूजन रहता है, तो वो मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया है। आपको सबसे पहले जिनका जीरो या नेगेटिव बैलेंस है उनको देखना है, उसके बाद जो रिटायर हो रहे हैं एक साल में उनको देखना है, और उसके बाद आपको शो ऑल रिकॉर्ड यानी कि बाकी बचे हुए सारे एम्प्लॉय को भी देखना है। सब जितने भी एम्प्लॉय हैं आपके पास सबका रिकॉर्ड आपको अकाउंट से वेट करवाना ही होगा, चाहे आई पास में उसका बैलेंस सही पड़ा हो चाहे गलत पड़ा हो, आपको उसे सही बैलेंस को अपडेट करना ही होगा, ठीक है। तो कोई भी एम्प्लॉय आपसे छूटना नहीं चाहिए। उसके बाद हम नीचे आते हैं। अब मान लीजिए हम शो ऑल रिकॉर्ड कर लेते हैं, हमें और भी एम्प्लॉय का करना है तो हम शो ऑल रिकॉर्ड कर लेते हैं। उसके बाद हम नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा ओपनिंग बैलेंस एज ऑन, और यहाँ पर डेट आ रही है इकतीस सात दो हज़ार तेईस यानी कि इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस। अब ये डेट फिक्स है, इसको आप चेंज नहीं कर सकते, यानी कि आपको थर्टी फर्स्ट जुलाई 2023 यानी इकतीस जुलाई 2023 तक का Leave Balance employee के खाते में अपडेट करना है। पहले रेलवे बोर्ड ने कहा था कि आप एक जुलाई तक का अपडेट कर लीजिए, लेकिन अभी जो लेटेस्ट आरबीआई आया है चौरानवे ऑब्लिक दो हज़ार तेईस, उसमें कहा है कि आपको प्रत्येक एम्प्लॉय के इकतीस जुलाई 2023 तक का उसके खाते में कितना L A P, L H A P, C C L बकाया है उसका बैलेंस आपको यहाँ पर अपडेट करना है। उसके बाद हमारे पास दो ऑप्शन मिलेंगे, प्रोसीड और रिसेट। रिसेट से आपका ने ये जो वैल्यू डाली है यहाँ पर ये सारी रिसेट हो जाएगी, और प्रोसीड बटन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आगे के एक्शन के लिए हमारे पास प्रोसेस हो जाएगा और नेक्स्ट स्क्रीन हमारे पास आ जाएगी। तो हम इस प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आगे टोटल एम्प्लॉय 125, सेलेक्टेड एम्प्लॉय 125, ठीक है ना। अगर आप यहाँ पर शो ओनली करते तो आपके पास कम कम एम्प्लॉय दिखते हैं। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे पूरा कवर करके चल रहा हूँ, आप, आप अपनी सुविधा के अनुसार ही इसको करें। उसके बाद हम नीचे आते हैं। नीचे आने पर देखिए जितने भी एम्प्लॉय हमारे पास इस बिल यूनिट में थे सारे एम्प्लॉय हमें डिस्प्ले होने लगे हैं, सबका नाम हमारे सामने आ चुका है। अब इसमें देखिए यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस का ऑप्शन है, तो L A P, L H E P और CCL का ओपनिंग बैलेंस यहाँ पर आई पास से उठकर और पोर्ट कर दिया गया है, वो आपको आई पास वाला बैलेंस यहाँ पर दिख रहा है। अब ये बैलेंस अगर आप आई पास में मेंटेन करते हैं तो ये बैलेंस सही हो सकता है, अगर आप आई पास में मेंटेन नहीं करते हैं तो ये बैलेंस ऑब्वियसली ये गलत ही होगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है सेलेक्ट ऑल, और बाय डिफॉल्ट यहाँ पर टिक का निशान है, ठीक है ना, ये चेक बॉक्स चेक है। इसको हम जैसे क्लिक करते हैं तो ये हमारे सारे चेक बॉक्स हट जाते हैं, यानी कि हमने सेलेक्ट ऑल हटा दिया है। अब यहाँ से आप इंडिविजुअली एम्प्लॉय को सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए मुझे ये एम्प्लॉय चाहिए, ये एम्प्लॉय चाहिए और ये एम्प्लॉय चाहिए। मैं इन तीन एम्प्लॉय का रिकॉर्ड अभी एक साथ अपडेट करना चाहता हूँ, तो मैंने ये तीन एम्प्लॉय सेलेक्ट किए, इनके डाटा में मैं यहाँ पर परिवर्तन कर देता हूँ, चेंज कर देता हूँ उनकी लीव में, और उसके बाद मैं इसको सबमिट कर दूंगा। अगर मान लीजिए आप चाहते हैं कि नहीं मैं तो सबको एक साथ करूँगा, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट ऑल कर लेंगे, तो सेलेक्ट ऑल में सारे एम्प्लॉय सेलेक्ट हो जाएंगे और सबका लीव आपको यहाँ पर अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आगे ऑप्शन है वेटिंग का, तो यहाँ पर वेटिंग पेंडिंग है, तो हम सब एम्प्लॉय का नहीं करेंगे, हम एग्जाम्पल के तौर पर कुछ एम्प्लॉय सेलेक्ट करेंगे। तो अब इसमें आप एक साथ एक एम्प्लॉय को भी भेज सकते हैं, पांच को भी भेज सकते हैं, दस को भी भेज सकते हैं, वो आपकी क्षमता के ऊपर है, आप कितने का लीव रिकॉर्ड एक साथ भेज रहे हो और कितने का लीव रिकॉर्ड आप वेरीफाई करवा पाओगे, वेट करवा पाओगे। अब अकाउंट से किस तरीके से वेट कराना है, आपके अकाउंट्स को कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, वो आपकी हेडक है कि आप किस तरीके से अकाउंट से वेट करवा पाओ। आपका प्रशासन, आपका अकाउंट्स कोऑर्डिनेशन करे कि उनको कौन सा डॉक्यूमेंट अपडेट करने के लिए नेसेसरी चाहिए या नहीं चाहिए। अब मान लीजिए मैं यहाँ से दो एम्प्लॉय सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपको अगर यहाँ पे सर्च करना है तो आप कंट्रोल एफ दबाइए और यहाँ पर सर्च कर लीजिए। तो मान लीजिए यहाँ पर मैं एक ये एम्प्लॉय सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं आगे एक एम्प्लॉय और सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर एक एम्प्लॉय और सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर तीन एम्प्लॉय सेलेक्ट कर लिए हैं, ठीक है ना। तीन एम्प्लॉय का मुझे रिकॉर्ड यहाँ पर अपडेट करना है और मैं तीन एम्प्लॉय का रिकॉर्ड यहाँ पर अपडेट कर कर भेज रहा हूँ। अब यहाँ पर हम इनका लीव रिकॉर्ड अपडेट करते हैं। मान लीजिए यहाँ पर इनका 228 छुट्टी दिखा रहा है, मान लीजिए इनके पास अभी एक सौ पचानवे छुट्टी ही बाकी है, बाकी छुट्टी इन्होंने ले ली थी गलत बैलेंस। यहाँ पे मान लीजिए ये दो सौ इक्यासी है, तो मान लीजिए यहाँ पे ये 250 हो सकता है या उससे ज़्यादा भी हो सकता है। अब ये मेल कर्मचारी है तो अगर ये सिंगल चाइल्ड फादर होगा तो इसको CCL मिलेगी, अदरवाइज यहाँ पर बैलेंस हम जीरो ही रखेंगे। उसके बाद आता है यहाँ पर एक फीमेल एम्प्लॉई है हमारे पास और इस फीमेल एम्प्लॉय के में खाते में पड़ी हुई है 121 LAP। अब मान लीजिए ये LAP गलत है, ये LAP ज़्यादा है या कम है, उसके अकॉर्डिंग आपको देखना है। मान लीजिए ये LAP कम पड़ी हुई है तो हम यहाँ से इसको ज़्यादा भी कर सकते हैं, ज़्यादा है तो हम इसको कम कर सकते हैं, ठीक है। ये इनकी LHAP है, तो मान लीजिए ये कम पड़ी हुई है तो इनके पास ज़्यादा है तो मैं यहाँ से इसको 120 कर देता हूँ। अब इनके पास CCL भी होगी, चूँकि ये फीमेल एम्प्लॉय है और अगर इनको CCL मिलती है तो इनके पास जाहिर सी बात है CCL का भी ओपनिंग बैलेंस डालना पड़ेगा, ठीक है ना। अब CCL का ओपनिंग बैलेंस आप कहाँ से लोगे, कैसे मेंटेन होता है, वो आपका ऊपर डिपेंड है। आपको फीमेल एम्प्लॉय का या सिंगल चाइल्ड फादर का CCL बैलेंस डालना पड़ेगा, जो भी एप्लीकेबल है, जिसके लिए ये वैलिड है। तो मैं यहाँ से इनका CCL डाल देता हूँ। मान लीजिए इनके पास अभी 560 CCL बची हुई है, तो मैं यहाँ पर CCL का बैलेंस अपडेट कर देता हूँ। उसके बाद हम नीचे आते हैं और हमने एक एम्प्लॉय को और सेलेक्ट किया था, इनकी है। अब मान लीजिए इनका भी लीव बैलेंस यहाँ पर ज़्यादा है तो मैं यहाँ पर 120 कर देता हूँ। और मान लीजिए ये LHAP का बैलेंस सही है तो मैं इसको एज इट इज़ रख लेता हूँ, ठीक है ना। आपको अपने अकॉर्डिंग करना है। गाइज वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा और हो सकता है कि मेरी आवाज़ भी थोड़ी सी ख़राब हो जाए क्योंकि मुझे लगातार बोलना पड़ रहा है, लेकिन वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। उसके बाद हम नीचे आते हैं और यहाँ पर आपसे पूछता है your remark, यानी कि यहाँ पर आपको डीलिंग क्लर्क का रिमार्क देना है कि डीलिंग क्लर्क क्या रिमार्क दे रहा है इन लीव रिकॉर्ड के लिए। तो मैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पे रिमार्क दे देता हूँ, आपको अपना खुद का रिमार्क डालना है। तो मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पे रिमार्क डाल दिया, आपको अपने अकॉर्डिंग देना है। उसके बाद आता है अपलोड फाइल, ठीक है ना। अब ये जो लीव रिकॉर्ड है इनसे रिलेटेड आपको अगर कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जिसको देखकर भाई अकाउंट्स आपका लीव वेट कर दे, ये इनका हो सकता है कोई क्लोजिंग बैलेंस हो, कोई मान लीजिए एक लेटर हो जिसमें सबकी लीव वेटेड करके अकाउंट्स ने आपको दी हो, या आप मान लीजिए ये नेसेसरी नहीं है, आप फिजिकली दिखा के उनसे लीव वेट करवा लो। ये यहाँ पर आपका डिसीजन है कि आप किस तरीके से लीव को वेट करवा पाते हो, आपका प्रशासन आपका अकाउंट्स कोऑर्डिनेट करे और जो भी डॉक्यूमेंट उनको रिक्वायर है वो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। और इस डॉक्यूमेंट में क्या अपलोड करना है इसके बारे में आप क्रिस की जो गाइडलाइन है उसको फॉलो करें या आप अपने हिसाब से यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। पर ध्यान रहे कि दो एमबी से ज़्यादा की ये फाइल नहीं लेगा, तो आपको उसके हिसाब से देखना है। तो एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पर एक कोई भी फाइल अपलोड कर देता हूँ, आपको अपने हिसाब से करनी है। तो मैंने एक फाइल सेलेक्ट की है, उसके बाद इसको अपलोड बटन पे जाके अपलोड कर देता हूँ। तो ये फाइल मेरी सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है। उसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शन है, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, इनको आपको पढ़ लेना है। This proposal would require vetting by associate account department, यानी कि इस प्रपोजल को अकाउंट का वेटिंग रिक्वायर होगी। Manual record will be provide to account department for vetting, आपको मैनुअल रिकॉर्ड अकाउंट्स में देना पड़ सकता है वेटिंग के लिए। उसके बाद है manual record will be preserve for the purpose of audit oblique vigilance checking, यानी कि आपका जो अभी एग्जिस्टिंग मैनुअल रिकॉर्ड एम्प्लॉय का है 31 जुलाई 2023 तक का, वो आपको अच्छे से सुरक्षित रखना है, वो ऑडिट या विजिलेंस की चेकिंग में बाद में काम आ सकता है। उसके बाद यहाँ पे एक चेक बॉक्स है कि I declare that these entries are made for leave balance as on 31/7/2023।
यानी कि थर्टी फर्स्ट जुलाई 2023 की लीव रिकॉर्ड मैंने यहाँ पर एंट्री की है। जितना भी इन एम्प्लॉयज़ का 31 जुलाई 2023 का बैलेंस था वो बैलेंस मैंने यहाँ पर अपडेट किया है। तो इस चेक बॉक्स को यहाँ पर आपको टिक करना है, ठीक है ना। जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो ये वाला ऑप्शन हमारे पास हाईलाइट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप रीसेट एंट्री करना चाहते हो, ये जो एंट्री आपने की है इनको रीसेट करना चाहते हो तो इस बटन पर जाकर रीसेट कर सकते हो। यहाँ पे एक ऑप्शन है सेव एज ड्राफ्ट का, तो जब आप सेव एज ड्राफ्ट करोगे तो ये रिकॉर्ड सेव हो जाएगा। और मान लीजिए आप इस स्क्रीन से बाहर चले जाते हो तो दोबारा जब आप आओगे तो आपको ये रिकॉर्ड यहाँ पर मिलेगा, इस जगह पर मिलेगा आपको। जब आप आओगे तो ये एडिट Initial Balance ये रिकॉर्ड आपको यहाँ पर जाकर मिलेगा, बाद में ऊपर जाके ये नाम नहीं मिलेंगे, ठीक है। और एक बार जिनका नाम आपने आगे फॉरवर्ड कर दिया वो वापस से इस लिस्ट में नहीं मिलेंगे जब तक कि वो रिटर्न होकर अगर नहीं आ जाते, और अगर उनका रिकॉर्ड वेट हो गया तो यहाँ से उनका नाम हट जाएगा। तो हम जाते हैं save as initiate work flow. आपको क्या करना है, ये जो एंट्री करके और ये सारा कुछ देने के बाद आपको save and initiate work flow पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर आपको यस करना है। मैं यस कर देता हूँ। यस करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा और यहाँ पर एक प्रपोजल आईडी बन गई है 89 नंबर। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक प्रपोजल आईडी बनती रहेगी। ये कह रहा है कि बैलेंस हमने सक्सेसफुली सेव कर लिया है और एक प्रपोजल आईडी यहाँ पर बना दी है। अब ये जो हमारा केस है ये आ चुका है इस वर्क फ्लो वाले ऑप्शन में। अब यहाँ पर एक नया कॉन्सेप्ट जुड़ा है वर्क फ्लो का, तो ये हमारा वर्क फ्लो वाले ऑप्शन में आ चुका है। तो यहाँ से देखिए कि सब्जेक्ट आ चुका है, डिस्क्रिप्शन आ चुका है और वर्क फ्लो स्टेटस है टू बी इनिशिएट, वर्जन है हमारा वन, और यहाँ पे व्यू प्रपोजल रिक्वायर्ड, ठीक है ना। यहाँ पर व्यू प्रपोजल एज रिसीव, इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये प्रपोजल आ जाएगा। आपने क्या किया है, किन किन एम्प्लॉय की आपने लीव यहाँ पर अपडेट करके भेजी है, कितनी कितनी भेजी है, उस सब का प्रपोजल यहाँ पर दिख जाएगा। और वेटिंग की क्या स्टेटस है, तो वेटिंग पेंडिंग है। ये प्रपोजल सबके पास दिखेगा। कोई डॉक्यूमेंट है तो यहाँ से ये अपलोड है, इसको व्यू करके देख सकते। उसके बाद आता है सेलेक्ट एक्शन टाइप। अब यहाँ पर बहुत केयरफुली होकर आपको देखना है। एक्शन टाइप में क्या करना है, जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे, फॉरवर्डेड, रिटर्न और प्रपोजल ड्रॉप। अगर मान लीजिए आपको ये प्रपोजल आगे फॉरवर्ड करना है तो आप फॉरवर्डेड करोगे, रिटर्न करना है तो रिटर्न करोगे। अगर आपको ये प्रपोजल ड्रॉप करना है तो आप इस प्रपोजल ड्रॉप को सेलेक्ट करो, ठीक है। अब डीलिंग क्लर्क को तो जाहिर सी बात है इसको फॉरवर्ड करना है तो हम फॉरवर्डेड सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद पर्पज आता है, ठीक है। अब पर्पज में आता है कि आप इसको अप्रूविंग के लिए भेज रहे हो, ऑनवर्ड सबमिशन के लिए भेज रहे हो, या एग्जामिनेशन के लिए भेज रहे हो, या इन्फॉर्मेशन के लिए भेज रहे हो, या वेटिंग के लिए भेज रहे हो। वेटिंग का काम सिर्फ अकाउंट डिपार्टमेंट करेगा, तो जब भी हम अकाउंट्स में भेजेंगे तो वेटिंग सेलेक्ट कर कर भेजेंगे। और वेटिंग कौन सेलेक्ट करेगा, जब आपका अधिकारी भेजेगा। अभी हम इसको भेज रहे हैं आपके इंचार्ज के पास। जनरली क्या होता है कि एक डीलिंग क्लर्क इस रिकॉर्ड को भेजेगा अपने चीफ ओएस के पास, चीफ ओएस भेजेगा अपना एपीओ के पास या एएन के पास, और जो भी हमारा एपीओ, डीपीओ, एएन वगैरह है वो भेजेगा अकाउंट्स में किसी भी एएफए के पास, ठीक है। अगर डीलिंग क्लर्क इसको चीफ ओएस के पास भेज रहा है तो वो सेलेक्ट करेगा ऑनवर्ड सबमिशन, यानी कि आगे सबमिशन हमने कर दिया आगे के लिए भेजने के लिए। अगर मान लीजिए इसको आप डायरेक्ट अकाउंट्स में भेजना चाहते हो तो आप डायरेक्ट वेटिंग सेलेक्ट करो, लेकिन हमको ऐसा नहीं करना है, ठीक है ना। तो हमें ऑनवर्ड सबमिशन सेलेक्ट करते हैं और फॉरवर्ड टू, यहाँ पर आप अपने इंचार्ज का नाम डालोगे। अगर आपका इंचार्ज आपके यूनिट में नहीं है तो इस सर्च आउटसाइड यूनिट पे जाके आप अपने इंचार्ज को किसी दूसरे यूनिट में भी सेलेक्ट कर सकते हो। अगर वो कोई दूसरे डिपार्टमेंट में है, दूसरी यूनिट में है, तो यहाँ पर हम हमारे चीफ ओएस का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हमने हमारे चीफ ओएस का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद नीचे आते हैं। उसके बाद अगर यहाँ पर भी कोई डॉक्यूमेंट आपको लगाना है तो वो लगा सकते हैं, मैं यहाँ पर नहीं लगा रहा हूँ। उसके बाद आपको रिमार्क लिखना है, तो हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पर रिमार्क लिख दिया है, आपको अपने हिसाब से लिखता है। उसके बाद हम सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं, यस करते हैं। यस करने के बाद हमारा ये प्रपोजल सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब ये प्रपोजल हमारा चला गया है हमारे चीफ ओएस की आईडी पे। अब हम हमारे चीफ ओएस की आईडी से लॉगिन करते हैं। तो गाइज इतना तो प्रोसेस था एक डीलिंग क्लर्क का कि एक डीलिंग क्लर्क किस तरीके से किसी भी एम्प्लॉय का लीव रिकॉर्ड को HRMS में सबमिट करेगा, डॉक्यूमेंट अगर कोई अपलोड करना है तो वो करेगा और उसको अपने ऑफिसर के पास भेजेगा या अपने इंचार्ज के पास भेजेगा। अब इंचार्ज उसको किस तरीके से ऑफिसर के पास भेजेगा, आइए देखते हैं आगे इस वीडियो में। अब हम लॉगिन हो चुके हैं हमारे चीफ ऑफिसर की आईडी से। अब ये क्या करेंगे, इधर मेन्यू वाले ऑप्शन में आएंगे और अब ये जाएंगे वर्क फ्लो में। अब ये लीव मैनेजमेंट वाले ऑप्शन में नहीं जाएंगे, अब ये जाएंगे वर्क फ्लो वाला एक ऑप्शन है नया जुड़ा है, ठीक है ना, इस वाले ऑप्शन में जाएंगे। यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर टास्क प्रोग्रेस या माई एक्टिविटी कोई सा भी ऑप्शन हो सकता है, आप उसमें जा सकते हैं। और हो सकता है प्रोडक्शन वर्जन में ये दोनों एक साथ दिखे। तो हम मान लीजिए यहाँ पर माई एक्टिविटी में जाते हैं। जैसे आप यहाँ पर जाएंगे तो आपके सामने जो भी प्रपोजल आया रहेगा वो प्रपोजल आपको यहाँ पर दिखने लगेगा, कब आया है, किससे संबंधित है, क्या सब्जेक्ट है और किस लिए प्राप्त हुआ है। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आ रहे हैं, प्रोसेस का और एक ये वाला मैसेज का सा ऑप्शन आ रहा है। अब इस हम मैसेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये नोटिंग दिख जाएगी कि इस प्रपोजल में क्या-क्या नोटिंग आई है। हमको क्या करना है, इस प्रोसेस वाले बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये प्रपोजल फिर से हमारे सामने खुल गया, सब्जेक्ट आ गया, डिस्क्रिप्शन आ गई और किसने फॉरवर्ड किया उसका नाम आ गया, ठीक है, किस लिए किया है और उसका रिमार्क क्या है वो भी यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर आप थोड़ा सा नोटिस करिए कि आपको थोड़ा थोड़ा सा ई ऑफिस वाला फील आएगा। जिस तरीके से हम ई ऑफिस में फॉरवर्ड करते हैं उस तरीके का फील आपको यहाँ पर आने वाला है, ठीक है। अब वर्क फ्लो की स्टेटस क्या है कि अप्रूवल भी पेंडिंग है और वेटिंग भी पेंडिंग है और वर्जन वन है। अब यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, व्यू नोटिंग देख सकते हो, इस पर क्लिक करेंगे तो किसने क्या क्या नोटिंग में क्या क्या लिखा है वो सारा यहाँ पर वो देख सकता है। व्यू प्रपोजल कि प्रपोजल में आपको क्या रिसीव हुआ है, तो ये जो प्रपोजल हमने लीव अपडेटिंग का बनाया था वो पूरा प्रपोजल इनको यहाँ पर दिख रहा है। अब ये क्या करेंगे, ये इस लीव को भेजेंगे एपीओ के पास, क्योंकि एपीओ भेजेंगे फिर इसको अकाउंट्स में। हम डायरेक्टली तो अकाउंट्स में भेज नहीं सकते, ऑफिसर के थ्रू भेजेंगे। तो अब जो हमारा इंचार्ज है वो भेजेगा हमारे ऑफिसर के पास, ठीक है। तो अब हम इसको एक्शन टाइम में सेलेक्ट करते हैं फॉरवर्डेड। अगर रिटर्न करना है तो रिटर्न कर सकते हैं और फॉरवर्ड करना है तो फॉरवर्डेड सेलेक्ट करेंगे। पर्पज में हम सेलेक्ट करेंगे ऑनवर्ड सबमिशन, ठीक है ना, ऑनवर्ड सबमिशन यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और फॉरवर्डेड टू में हमारे एपीओ साहब के पास हम भेज देंगे, जो भी आपका अधिकारी है हम उनके पास भेज देंगे, ठीक है ना। आप जो भी इंचार्ज है वो इंचार्ज जो भी ऑफिसर को भेजना चाहता है उसके पास भेज देंगे। यहाँ से कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो वो कर देंगे और रिमार्क यहाँ पर लिख देंगे। तो यहाँ पर हमने एग्जाम्पल के तौर पर एक रिमार्क लिख दिया है, आपको अपने हिसाब से लिखना है। उसके बाद हम सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं और यस करते हैं। तो ये प्रपोजल हमारा चला गया है हमारे ऑफिसर की आईडी पे। अब हम लॉगिन करते हैं हमारे ऑफिसर की आईडी से। अब हम लॉगिन हो चुके हैं हमारे ऑफिसर की आईडी पे, जिनकी आईडी पे हमने ये लीव रिकॉर्ड भेजा था आगे अकाउंट्स में फॉरवर्ड करने के लिए। तो अब ये क्या करेंगे, फिर से वही मेन्यू वाले ऑप्शन में आएंगे और ये भी वो वर्क फ्लो वाले ऑप्शन में जाएंगे। अब इनको लीव मैनेजमेंट वाले ऑप्शन में नहीं जाना है, वर्क फ्लो वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये टास्क प्रोग्रेस या माई एक्टिविटी किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं। ये करने के बाद फिर से वो पूरा रिकॉर्ड इनके पास आ जाएगा, क्या प्रपोजल आया हुआ है। तो फिर से ये प्रोसेस वाले बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सब्जेक्ट दिखेगा, डिस्क्रिप्शन वगैरह आ जाएगा, प्रपोजल आईडी हमारा सेम है, किसने भेजा है, ठीक है ना, और क्यों भेजा है, और यहाँ पर वर्क फ्लो का स्टेटस भी अप्रूवल पेंडिंग है और वेटिंग पेंडिंग है, ठीक है। यहाँ से ये व्यू नोटिंग देख सकते हैं। तो ये नोटिंग आ गई, आप दे यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो कि एक नोटिंग और हमारी बढ़ चुकी है। जैसे जैसे ये फ्लो करेगा यहाँ पर ये नोटिंग बढ़ती जाएगी। अब यहाँ से ये व्यू प्रपोजल करके ये प्रपोजल को देख सकते हैं कि इस प्रपोजल में क्या आया है। उसके बाद अब ये भेजेंगे इसको अकाउंट्स में। इनको लगता है कि ये सारा कुछ सही है तो अब ये इसको अकाउंट्स में भेजेंगे। अगर इनको रिटर्न करना है तो यहाँ से ये रिटर्न भी कर सकते हैं। फिलहाल हमें ये आगे फॉरवर्ड करना है तो हम फॉरवर्डेड सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे पर्पज में अब हम सेलेक्ट करेंगे वेटिंग। अब हम इसको अकाउंट्स में वेटिंग के लिए भेज रहे हैं, ना कि ऑनवर्ड सबमिशन के लिए। जब हम वेटिंग सेलेक्ट नहीं करेंगे तो अकाउंट्स को वेटिंग का ऑप्शन भी नहीं दिखेगा। तो जब भी कोई भी पर्सनल डिपार्टमेंट का ऑफिसर या इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट का ऑफिसर अकाउंट्स में अगर लीव रिकॉर्ड वेटिंग के लिए भेजना है तो आपको यहाँ पर वेटिंग पर्पज में वेटिंग सेलेक्ट कर कर ही भेजना है। तो यहाँ पर हम वेटिंग सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हमने वेटिंग सेलेक्ट किया तो यहाँ पर एक फॉरवर्ड टू में ऑप्शन आ गया, waiting can be done by gazetted officer of account department only.
यानी कि किसी भी लीव रिकॉर्ड पर वेटिंग का काम अकाउंट्स डिपार्टमेंट का गजटेड ऑफिसर ही कर सकता है और कोई ऑफिसर नहीं करेगा। तो यहाँ पर जो भी लिस्ट आपको दिखाई देगी वो अकाउंट्स के गजटेड ऑफिसर की लिस्ट ही दिखाई देगी। तो यहाँ पर हम अकाउंट्स के गजटेड ऑफिसर का नाम डाल देते हैं। तो यहाँ पर हमने एक हमारे एफ ए साहब हैं, उनका नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है, उनको भेज रहे हैं। अब ध्यान रखिएगा, जो भी एपीओ या जो भी आईएन वगैरह अकाउंट्स में भेज रहे हैं वो सिलेक्शन टाइप में करना है फॉरवर्डेड, और पर्पज में करना है वेटिंग, ठीक है। उसके बाद कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो वो, और रिमार्क, ठीक है, रिमार्क हम दे देते हैं। तो यहाँ पर हमने रिमार्क लिख दिया है और उसके बाद सबमिट करते हैं। रिमार्क आप, आपको अपने हिसाब से लिखना है, तो हम यहाँ पे सबमिट कर देते हैं, यस करते हैं। यस करने के बाद अब ये हमारा रिकॉर्ड सक्सेसफुली सेव हो चुका है, जा चुका है अकाउंट्स में। अकाउंट्स में जिन ऑफिसर के पास हमने भेजा था उनके पास ये रिकॉर्ड चला गया है। तो गाइज ये था प्रोसेस के एक ऑफिसर किस तरीके से किसी भी लीव को अकाउंट्स में भेजेगा। अब ये पर्सनल डिपार्टमेंट के एपीओ डीपीओ हो सकते हैं जिनको लीव रिकॉर्ड अकाउंट में वेटिंग के लिए भेजना है, और या फिर ये इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के आईएन वगैरह हो सकते हैं। जहां पर भी मतलब एम्प्लॉय का लीव रिकॉर्ड मेंटेन होता है उस डिपार्टमेंट के ऑफिसर इस तरीके से लीव को अकाउंट डिपार्टमेंट में वेटिंग के लिए भेजेंगे। अब देखते हैं कि अकाउंट डिपार्टमेंट किस तरीके से लीव को वेट करता है, किस तरीके से वो एग्जामाइन वगैरह करता है। अब हम लॉगिन हो चुके हैं अकाउंट्स ऑफिसर की आईडी से। जिन एएफए सर के पास हमने भेजा था या जिन एडीएफएम सर के पास आपके एम्प्लॉय आपके ऑफिसर ने भेजा होगा उनकी आईडी से हम लॉगिन हो चुके हैं। अब ये क्या करेंगे, फिर से इस मेन्यू वाले ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पर वर्क फ्लो का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और टास्क प्रोग्रेस या माई एक्टिविटी किसी पे भी क्लिक कर देंगे। उसके बाद ये वाला ऑप्शन आएगा, वही प्रपोजल आईडी आ चुकी है। अब यहाँ से ये प्रोसेस वाला बटन है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से व्यू नोटिंग देख सकते हैं कि किसने क्या क्या करके भेजा है, पूरा रिमार्क वगैरह यहाँ पर देख सकते हैं वो लोग। उसके बाद यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर ये चेक कर लेंगे। और देखिए हमारा अभी स्टेटस है अप्रूवल पेंडिंग, वेटिंग पेंडिंग। यहाँ से ये व्यू प्रपोजल रिसीव, कि इनके पास क्या प्रपोजल आया है वो यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पे एक ऑप्शन जुड़ गया है वेट रिकॉर्ड, ठीक है ना, यहाँ से ये इस रिकॉर्ड को वेट भी कर सकते हैं। अब ध्यान रहे अकाउंट डिपार्टमेंट का गजटेड ऑफिसर इसको वेट कर सकता है, इसलिए इनके पास ये वेट रिकॉर्ड का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से ये इस प्रपोजल को वेट कर सकते। चूंकि ये अभी रिकॉर्ड पर्सनल डिपार्टमेंट से मिला है तो एएफए सर डायरेक्टली तो इसको वेट करेंगे नहीं। अब जाहिर सी बात है कि एएफए सर डायरेक्ट तो इसको वेट करेंगे नहीं, उससे पहले वो अपने नीचे जो स्टाफ है, जो भी उनका एसओ है या उनका कोई अकाउंट असिस्टेंट है या जूनियर अकाउंट असिस्टेंट है, उनके पास इसको भेजेंगे कि भाई आप इसको वेरीफाई करिए, एग्जामाइन करिए कि ये जो इन्होंने भेजा है प्रपोजल ये सही है या गलत है। तो उनकी वो एग्जामिनेशन रिपोर्ट लेंगे। तो ये क्या करेंगे, इस रिकॉर्ड को नीचे भेज देंगे उनके सीनियर एसओ के पास, एसओ के पास या उनके किसी जे डबल ए के पास, ए के, ए के पास, ठीक है।
तो मैं यहाँ पर इस रिकॉर्ड को डायरेक्ट इनके डबल ए के पास यानी अकाउंट असिस्टेंट के पास भेज रहा हूँ, एसओ के पास अभी नहीं भेज रहा हूँ क्योंकि फिर प्रोसेस थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो वो अपने हिसाब से भेज सकते हैं, फॉरवर्ड कितनी भी बार इसको आगे भेजा जा सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ से हम सेलेक्ट करते हैं फॉरवर्डेड और उसके बाद हम पर्पस सेलेक्ट करते हैं इसका एग्जामिनेशन, ठीक है ना। अब यहाँ से ये सेलेक्ट करेंगे एग्जामिनेशन कि भाई इनको ये एग्जामाइन करना है, ठीक है ना। तो हम एग्जामिनेशन सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर इनके अकाउंट असिस्टेंट का नाम डाल देते हैं जिनके भी पास ये एग्जामिनेशन के लिए भेजेंगे। तो एक एम्प्लॉय है जो इनका अकाउंट असिस्टेंट है, इनका नाम मैंने सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर रिमार्क डाल देंगे। तो यहाँ पर इन्होंने रिमार्क डाल दिया है और इनको अपने हिसाब से रिमार्क डालना है। मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। उसके बाद ये सबमिट कर देंगे, यस कर देंगे। अब ये प्रपोजल चला गया है इनके स्टाफ के पास जिनके पास इन्होंने भेजा है एग्जामिन करने के लिए। अब हम उनकी आईडी से लॉगिन करते हैं। अब हम लॉगिन हो चुके हैं अकाउंट असिस्टेंट की आईडी से जिनके पास हमने ये प्रपोजल एग्जामिनेशन के लिए भेजा था, यानी कि एपीएसआर ने एग्जामिनेशन के लिए भेजा था। अब ये क्या करेंगे, फिर से इस मेन्यू ऑप्शन में आएंगे, वर्क फ्लो वाले ऑप्शन पे जाएंगे और टास्क प्रोग्रेस या माई एक्टिविटी किसी पे भी क्लिक कर देंगे। उसके बाद इनके पास भी ये प्रपोजल आ जाएगा, सेम प्रपोजल। यहाँ से इस प्रोसेस वाले बटन पर ये क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से देखिए ये पूरी डिटेल आ जाएगी, क्या क्या रिमार्क है। यहाँ से ये नोटिंग देख सकते हैं कि किसने क्या क्या नोटिंग दिया है, पूरा यहाँ से ये देख सकते हैं। उसके बाद व्यू प्रपोजल यानी कि प्रपोजल में क्या क्या आया है वो यहाँ से ये चेक करेंगे। अब यहाँ पे ये तीन एम्प्लॉय का हमने प्रपोजल दिया है और इसमें हमने इतनी L A P, L H A P, C C L भर के भेजी है, ठीक है। अब यहाँ से ये रिमार्क वगैरह पढ़ लेंगे और व्यू अपलोड फाइल यानी इस फाइल को ये व्यू करके देख सकते हैं कि भाई ये जो रिकॉर्ड भेजा गया है इसके अकॉर्डिंग ये लीव सही है या नहीं है, या आप मान लीजिए फिजिकली उनको दिखा के ये लीव अप्रूवल करा सकते हैं। उसके बाद हम नीचे आते हैं। अब मान लीजिए इनको ये पूरा प्रपोजल सही लगा, ठीक है, एक एम्प्लॉय का गड़बड़ लगा, दो एम्प्लॉय का सही लगा, ठीक है, या दो एम्प्लॉय का सही लगा एक का गड़बड़, या मान लीजिए दो का गड़बड़ एक का सही, या तीनों का सही या तीनों का गलत, कुछ भी हो सकता है। हम मान लीजिए सपोज कर रहे हैं कि एक एम्प्लॉय का प्रपोजल गलत था, दो एम्प्लॉय का सही था, तो हम यहाँ से एक्शन टाइप में सेलेक्ट करेंगे फॉरवर्डेड। तो हम यहाँ पे फॉरवर्ड सेलेक्ट करते हैं एक्शन टाइप में। उसके बाद आते हैं हम इस पर्पज पे। अब पर्पज में क्या करना है, इनको यहाँ से ये सेलेक्ट करना है कि ये एसओ सर के पास इस रिकॉर्ड को क्यों भेज रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से अब ये वेटिंग के लिए नहीं भेजेंगे क्योंकि वेटिंग तो ऑफिसर के पास ही जा सकता है, तो ये ऑनवर्ड सबमिशन भेजेंगे। तो यहाँ से हम ऑनवर्ड सबमिशन सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से एसओ का नाम सेलेक्ट करते हैं। अब मान लीजिए यहाँ से हमारा एसओ जो दूसरे यूनिट का है, ठीक है ना, तो हम यहाँ से सर्च आउटसाइड भी करके देख लेते हैं, ये वाला भी हम एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ से हम जोन सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से यूनिट सेलेक्ट कर लेते हैं। कई लोगों के केस में ऐसा हो सकता है। तो हमने यहाँ से देखिए सेलेक्ट कर लिया हमारे एसओ साहब को और यहाँ से हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे तो इनका नाम यहाँ पर आ जाएगा। जनरली तो उसी यूनिट में होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता दिया है कि अगर आपका एसओ दूसरे यूनिट में भी अगर है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। जनरली तो आपको यहीं पर ही मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम रिमार्क सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर रिमार्क दे दिया है, अब वो यहाँ पर कुछ भी रिमार्क दे सकते हैं उनके हिसाब से, मैंने एग्जाम्पल के तौर पे दिया है। उसके बाद हम यहाँ पर सबमिट कर देते हैं, सबमिट कर देते हैं, यस कर देते हैं। अब ये रिकॉर्ड चला गया है हमारे एसओ सर की आईडी पे, ठीक है ना, जो भी एसओ है उनके पास चला गया है। अब हम लॉगिन करते हैं एसओ सर की आईडी से। अब हम लॉगिन हो चुके हैं एसओ सर की आईडी से, जिनके पास अकाउंट असिस्टेंट ने ये रिकॉर्ड भेजा था कि भाई दो रिकॉर्ड सही है, एक रिकॉर्ड गलत है। तो अब ये क्या करेंगे, फिर से इस मेन्यू वाले ऑप्शन में आएंगे और वर्क फ्लो वाले ऑप्शन पर जाएंगे। यहाँ से माई एक्टिविटी में जाते हैं और यहाँ पर फिर से वही प्रपोजल इनके पास आ जाएगा। और यहाँ से देखिए एक्शन टाइप में प्रोसेस पे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर से वही पूरा रिकॉर्ड इनके पास खुल के आ जाएगा और यहाँ पर डबल ए ने क्या रिमार्क दिया है वो रिमार्क भी यहाँ पर शो करने लगे। यहाँ से व्यू प्रपोजल देख सकते हैं कि प्रपोजल में क्या है। उसके बाद ये नीचे आते हैं और यहाँ पर action select action type select करेंगे। अब इनको ये फॉरवर्ड करना होगा ए एफ ए सर की आईडी पे, ठीक है ना। अगर ये रिटर्न करना चाहते हैं तो रिटर्न, और आगे फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो फॉरवर्डेड सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद पर्पज, पर्पज में अब ये वेटिंग सेलेक्ट करेंगे, ठीक है ना। अब ये इसको वेटिंग सेलेक्ट करेंगे क्योंकि अब ये गजटेड ऑफिसर के पास भेज रहे हैं वेटिंग के लिए। तो अब यहाँ पर ये पर्पज में सेलेक्ट करेंगे वेटिंग, यानी कि जो भी सीनियर एसओ होंगे वो इसको वेटिंग के लिए सेलेक्ट करेंगे। वेटिंग सेलेक्ट करेंगे तभी गजटेड ऑफिसर के पास इस रिकॉर्ड को वेट करने का ऑप्शन आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। तो हमने यहाँ से पर्पज सेलेक्ट किया वेटिंग, और यहाँ पर फिर से हम भेज देते हैं हमारे एपे सर के पास। तो हमने यहाँ पे एपे सर का नाम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ पर रिमार्क डाल देते हैं एसओ सर का। अब हमने यहाँ पर एक रिमार्क लिख दिया है, ठीक है ना। जो भी रिमार्क है वो अपने हिसाब से लिखेंगे, मैंने एग्जाम्पल के तौर पे समझाने के लिए लिखा है कि इस तरीके का सिनेरियो हो सकता है। उसके बाद हम इस सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे, यस करेंगे। अब हमारा ये रिकॉर्ड फिर से चला गया है एएफए सर के पास वेटिंग के लिए, ठीक है ना। उन्होंने अब ये एग्जामाइन हो चुका है और चला गया है फिर से उनके पास। अब हम उनकी आईडी से फिर से लॉगिन करते हैं। अब हम फिर से लॉगिन हो चुके हैं एएफए सर की आईडी से। अब इनके पास जो लीव वेटिंग का प्रपोजल आया था वो एग्जामाइन होके और इनकी एसओ की आईडी से इनके पास आ चुका है। तो अब ये फिर से मेन्यू वाले ऑप्शन में जाएंगे, वर्क फ्लो पे जाएंगे और टास्क प्रोग्रेस पे हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद फिर से देखिए ये पूरा प्रपोजल आ चुका है। अब ये इस प्रोसेस वाले बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए फॉरवर्डेड बाई इनका नाम आ चुका है, इनके एसओ का नाम, और उसके बाद फिर रिमार्क आया है, ये वाला रिमार्क यहाँ पर आया है। अब ये इस रिमार्क के अकॉर्डिंग इस पर वेटिंग का काम करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो भी नोटिंग का काम होगा ना, हम लिखते हैं नोटिंग, तो ये जो हमारा रिमार्क है ना, यही नोटिंग का काम यहाँ पर करेगा, ठीक है। अब यहाँ से ये व्यू प्रपोजल फिर से देख सकते हैं कि भाई किसने क्या क्या रिमार्क दिया है, तो पूरे डिटेल इनकी यहाँ पर आ जाएगी। और यहाँ से ये फिर से प्रपोजल को देख सकते हैं कि प्रपोजल में क्या क्या है। अब ये क्या करेंगे, वेट रिकॉर्ड करेंगे। अगर इनको ये पूरा प्रपोजल रिटर्न करना है तो सेलेक्ट एक्शन टाइप में रिटर्न करके इसको ये वापस से रिटर्न कर सकते हैं। अब मान लीजिए इनको इसे रिकॉर्ड को वेट करना है, तो इस वेट रिकॉर्ड वाला ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन पर ये क्लिक करेंगे, ठीक है ना। इन्होंने इस रिकॉर्ड को एग्जामाइन भी करवा लिया है, चाहते तो ये पहले भी इसको वेट कर सकते थे, लेकिन इन्होंने एग्जामाइन कराया और वो सही प्रोसेस भी है। उसके बाद वेट रिकॉर्ड पे जाके हम वेट करेंगे। तो इस वेट रिकॉर्ड पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आता है कि the current version of the proposal is version one, are you trying to create new version of the proposal, this will revoke the earlier approval. Basically होगा ये कि अगर जैसे आप यहाँ पर यस करते हैं तो हमारा ये जो करंट वर्जन था वन, ये चेंज हो जाएगा वर्जन टू में। तो हम यस करते हैं। यस करने के बाद ये पूरा प्रपोजल इनके पास खुल जाएगा जो भी हमने भेजा था। नीचे आते हैं, नीचे आने पर देखिए यहाँ पर ये जो वेटिंग वाला पोर्शन था हमारा, ये जो वेटिंग वाला पोर्शन था ये इनके पास हाईलाइट हो चुका है इसको वेट करने के लिए, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, इस सेलेक्ट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन है, वेटेड और रिटर्न, ठीक है ना। तो हमारा ये वाला रिकॉर्ड मान लीजिए सही है तो हम इसको वेटेड कर देते हैं। ये वाला रिकॉर्ड मान लीजिए हमारा गलत था तो हम इसको रिटर्न कर देते हैं। ये वाला रिकॉर्ड मान लीजिए हमारा सही था तो हम इसको वेटेड कर देते हैं। जो भी रिकॉर्ड उनको सही लगता है उसको वेटेड कर देंगे, जो भी उनको रिटर्न करना है उसको यहाँ पर रिटर्न सेलेक्ट कर लेंगे। अब होगा ये कि जब ये रिकॉर्ड अप्रूवल होगा तो ये वाला तो वापस से डीलिंग क्लर्क की आईडी में दिखने लग जाएगा, फिर से उनको ये किसी प्रपोजल में भेजना पड़ेगा और ये और ये दो रिकॉर्ड है ये वेटेड हो जाएंगे, अप्रूव हो जाएंगे और ये कर्मचारी के खाते में जाके ये लीव अपडेट हो जाएगी, फिर से इनका नाम डीलिंग क्लर्क की आईडी पर नहीं दिखेगा। तो यहाँ से ये केयरफुली होकर वेटिंग वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर हम save and proceed to workflow इस पर क्लिक करते हैं, यस करते हैं। अब यस करने के बाद यहाँ पर आप नोटिस करिए कि करंट वर्जन टू हो चुका है, ठीक है ना। रिसीव वर्जन वन आया था, करंट वर्जन टू हो चुका है। अभी हमारा रिकॉर्ड वेट नहीं हुआ है, वेटिंग पेंडिंग है। अब ये क्या करेंगे, अगर इनको लगता है कि मैंने गलती से ये रिकॉर्ड वेट कर दिया या जिसको, जिसका रिकॉर्ड वेट करना था उसका रिटर्न कर दिया, रिटर्न वाले का वेट कर दिया, तो ये इस डिस्कार्ड चेंजेस पे जाके इस वर्जन को डिस्कार्ड कर देंगे, पहले से पहला वाला वर्जन आ जाएगा और फिर से दोबारा से ये इसको वेट कर सकते हैं सही, ठीक है ना। फिलहाल हमें ये कुछ नहीं करना। उसके बाद आता है सेलेक्ट एक्शन टाइप। अब यहाँ पर हम सेलेक्ट एक्शन टाइप सेलेक्ट करते हैं तो आप नोटिस करिए अब यहाँ पर एक ऑप्शन और जुड़ चुका है वेटेड। जब तक हमने इस रिकॉर्ड को वेट नहीं किया था तब तक हमारे सामने ये वेटेड वाला ऑप्शन नहीं आ रहा था। जैसे हमने इस प्रपोजल को वेट कर दिया, हमारा वर्जन बदल गया, तो यहाँ पर वेटेड का ऑप्शन आ चुका है। अब ये यहाँ पर इस वेटेड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। इनको यहाँ पर अगर फॉरवर्ड सेलेक्ट नहीं करना है, अगर फॉरवर्ड सेलेक्ट कर दिया तो ये रिकॉर्ड वेट नहीं होगा, और ये बिना वेट के ही चल जाएगा और ये अप्रूवल नहीं हो पाएगा, फिर से ये इन्हीं के पास भेजना पड़ेगा। तो यहाँ पर इनको ध्यान रखना है, एपीए सर को वेट करने के बाद सेलेक्ट एक्शन टाइप में वेटेड सेलेक्ट करना है। उसके बाद हम पर्पज पे आते हैं और पर्पज पे यहाँ पे फिर एक ही ऑप्शन आएगा, फर्दर नेसेसरी एक्शन, तो हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम फॉरवर्ड टू पे क्लिक करते हैं। अब फॉरवर्ड टू में ये केस अब वापस से इनको रिटर्न करना है, जिस डिपार्टमेंट से ये आया था, जिन ऑफिसर की आईडी से ये आया था, उनको ये वापस करना है। इन केस मान लीजिए वो ऑफिसर Transfer हो चुका है, उन्होंने फॉरवर्ड तो कर दिया लेकिन अब उनका Transfer हो चुका है, उनकी जगह कोई दूसरा ऑफिसर आ चुका है, तो ये इस रिकॉर्ड को दूसरे ऑफिसर के पास भी भेज सकते हैं उस डिपार्टमेंट। अगर ये प्रपोजल पर्सनल से आया है तो इनको इसे वापस से पर्सनल डिपार्टमेंट के किसी ऑफिसर के पास अप्रूवल के लिए भेजना पड़ेगा। अगर ये इंजीनियरिंग से आया है तो इनको वापस से इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के ऑफिसर के पास अप्रूवल के लिए भेजना पड़ेगा। जब तक ये प्रपोजल अप्रूव नहीं होगा कर्मचारी के खाते में ये अपडेट नहीं होगा। तो हम सपोज करते हैं कि हमारा जो एपीओ, जिस एपीओ सर की आईडी से हमने भेजा था उनका Transfer हो चुका है, ठीक है ना, या उनसे ये काम हट गया है और अब हम दूसरे अधिकारी के पास इसको अप्रूवल के लिए भेजना चाहते हैं तो उनके पास भी इसे भेजा जा सकता है। तो हम सिंपली यहाँ पर नाम सेलेक्ट करेंगे। तो मान लीजिए अब हम इनके पास भेजना चाहते हैं इसको अप्रूवल के लिए, ठीक है ना, ये किसी भी ऑफिसर के पास भेज सकते हैं, पर्सनल में भेजेंगे ऑफिसर के पास ही, ठीक है, वही अप्रूवल कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर नाम सेलेक्ट कर लिया पर्सनल डिपार्टमेंट के ऑफिसर का। उसके बाद हम यहाँ पर रिमार्क देंगे। तो यहाँ पर हमने एक रिमार्क दे दिया है। यहाँ पर एएफए सर अपनी हिसाब से रिमार्क देंगे, जो भी उनको उचित लगता है उस हिसाब से रिमार्क देंगे। मैंने एग्जाम्पल के तौर पर दिया है। उसके बाद हम इस सबमिट बटन पर सबमिट करते हैं, यस करते हैं। अब ये रिकॉर्ड चला गया है हमारे पर्सनल डिपार्टमेंट में, जिन ऑफिसर के पास हमने ये भेजा था, हमने डिप्टी सर की आईडी पे भेजा था, तो उनके पास ये रिकॉर्ड चला गया है। अब हम डिप्टी सर की आईडी से लॉगिन करते हैं। तो गाइज ये था प्रोसेस के अकाउंट से एक लीव रिकॉर्ड को किस तरीके से वेट करेगा, किस तरीके से एग्जामिन करेगा, ये पूरा प्रोसेस हमने सीख लिया कि अकाउंट्स के पार्ट पर किस तरीके से काम होगा HRMS के लीव मॉड्यूल में। अब हम इस लीव रिकॉर्ड को वापस से भेज देते हैं जिस डिपार्टमेंट से आए उस डिपार्टमेंट के ऑफिसर के पास, क्योंकि उसी डिपार्टमेंट का ऑफिसर इस लीव रिकॉर्ड को अप्रूव कर सकता है। अकाउंट्स के बाद सिर्फ वेटिंग की पावर होती है, किसी भी रिकॉर्ड को अप्रूव करने की पावर उसी कंसर्न डिपार्टमेंट की होगी। तो अगर पर्सनल से आया है तो ये लीव रिकॉर्ड वापस से पर्सनल में जाएगा, अगर ये इंजीनियरिंग वगैरह किसी और डिपार्टमेंट से आया है तो वहाँ के ऑफिसर के पास जाएगा। अब हम लॉगिन हो चुके हैं पर्सनल डिपार्टमेंट के ऑफिसर की आईडी से, जिनके पास एएफए सर ने इस लीव रिकॉर्ड को अप्रूवल के लिए भेजा था। तो यहाँ पर हमने हमारे डिप्टी साहब को भेजा था। तो अब ये क्या करेंगे, फिर से इस मेन्यू वाले ऑप्शन में आएंगे और यहाँ पर वर्क फ्लो वाला ऑप्शन है, यही वर्क फ्लो ऑप्शन, इस पे जाएंगे, टास्क प्रोग्रेस पे क्लिक करेंगे। अब इनके पास जो भी प्रपोजल आए रहेंगे वो सारे प्रपोजल यहाँ पर दिखेंगे। तो यहाँ पर ये वाला हमारा प्रपोजल है, ये वाला कोई एक प्रपोजल और पहले से पड़ा था, तो यहाँ पे ये वाला प्रपोजल है। इस प्रपोजल आईडी पर ये प्रोसेस वाले बटन पर क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे नोटिस करिए कि ये वाला हमारा हो चुका है वेटेड, यानी कि हमारा प्रपोजल वेट हो चुका है, अप्रूवल सिर्फ पेंडिंग है, ठीक है। और यहाँ पर रिमार्क भी है कि ए सर ने क्या रिमार्क दिया है। उसके बाद हम इस व्यू प्रपोजल पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हमारा ये प्रपोजल दिखने लग गया है। अब हम नीचे आते हैं तो आप नोटिस करिए कि ये दो प्रपोजल हमने वेट किया था तो वेटेड हो चुके हैं और ये रिटर्न किया था तो ये रिटर्न हो चुका है। अब ये एम्प्लॉय, अब ये डीलिंग क्लर्क की आईडी पर अवेलेबल है, वो इसको दोबारा से किसी प्रपोजल में ऐड करके भेजे। अब ये क्या करेंगे, यहाँ से सेलेक्ट एक्शन टाइप पे आते हैं और यहाँ पे सेलेक्ट एक्शन टाइप में अप्रूव्ड ऑब्लिक सैंक्शन ये वाला नया ऑप्शन इनको दिखने लग गया है, इस पर क्लिक करेंगे। चूंकि अब इस प्रपोजल को इनको अप्रूव्ड करना है तो अब ये अप्रूव्ड ऑब्लिक सैंक्शन वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अब इनको ये फॉरवर्ड नहीं करना है, ना रिटर्न करना है, ना प्रपोजल ड्रॉप करना है। अगर इनको कुछ कमी लगती है तो ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, अदरवाइज ये अप्रूव्ड ऑब्लिक सैंक्शन वाले बटन पर क्लिक करेंगे, ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और पर्पज में अब यहाँ पर मार्क प्रपोजल एज फाइनलाइज ये सेलेक्ट करेंगे। फॉरवर्ड अब ये किसी को करना नहीं है और यहाँ पर ये अब अपना रिमार्क दे देंगे। तो यहाँ पर इन्होंने अपना रिमार्क दे दिया है और सबमिट कर देते हैं। तो हम यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं, यस करते हैं। तो ये हमारा प्रपोजल सक्सेसफुली वेट हो चुका है और अप्रूव भी हो चुका है। अब हम इनमें से एक एम्प्लॉय की आईडी पे फिर से जाके देखते हैं कि उनके पास क्या रिमार्क आ रहा है। अब हम फिर से लॉगिन हो चुके हैं एम्प्लॉय की आईडी से। तो मैंने मेरा ही एज ए एम्प्लॉय के तौर पे दिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद का ही अपना भेजा था एक। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस लीव मैनेजमेंट वाले ऑप्शन में जाएंगे एम्प्लॉय की आईडी से और यहाँ पे न्यू लीव एप्लीकेशन इस पे सेलेक्ट करेंगे, या पहले हम Leave Balance चेक कर लेते हैं। जैसे ही चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पर मेरी LAP घट चुकी है और LHAP मैंने सेम रखी थी तो वो है, यानी कि हमारा बैलेंस चेंज हो चुका है। हम लीव मैनेजमेंट पे जाते हैं, न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करते हैं, नेचर ऑफ लीव में हम यहाँ पर LAP सेलेक्ट करते हैं। तो देखिए अब हमारे पास कोई भी मैसेज नहीं आ रहा है, हमारा लीव यहाँ पर दिखने लग गया है। अब आपका लीव वेट हो चुका है, अप्रूव हो चुका है। अब आपका यहाँ से आगे जितनी भी छुट्टियाँ आप लोगे वो ऑटोमेटिक घटती रहेगी। जब भी आपकी छुट्टी क्रेडिट होगी तो आपकी क्रेडिट होती रहेगी। आपका Leave Balance ऑटोमेटिक चलता रहेगा, लीव लेजर आपका बन जाएगा। तो गाइज ये था हमारा पूरा प्रोसेस कि एक एम्प्लॉय का लीव रिकॉर्ड कोई डीलिंग क्लर्क किस तरीके से HRMS में अपडेट करेगा, किस तरीके से वो वेट होगा और किस तरीके से वो एम्प्लॉय के खाते में सही बैलेंस शो करेगा। तो यहाँ पर सभी कर्मचारियों की भी जिम्मेदारी है कि अगर उनका HRMS में LAP, LHAP और CCL का Leave Balance गलत अपडेट है, गलत दिख रहा है, तो वो अपने डीलिंग क्लर्क से जाकर और इस रिकॉर्ड को सही करवा ले। HRMS से लीव किस तरीके से लेनी है वो उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना दी है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। HRMS से लीव किस तरीके से विड्रा करनी है, किस तरीके से कैंसिल करनी है, किस तरीके से हॉलीडे के साथ लीव लेनी है, किस तरीके से LAP लेनी है, वो हम आगे आने वाली वीडियोज में सीख लेंगे। तो गाइज यार आप चैनल पर नए हो और अभी तक भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। तो I hope guys ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो यार जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।